Hi friends, good morning to all of you. Welcome to Shivam Pandey YouTube channel. नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। सो फ्रेंड, जैसा कि आपको पता है कि BTSC JE बिहार तकनीकी सेवा आयोग में जो छः हज़ार तीन सौ उन्यासी पदों पर ये जो वैकेंसी आई थी उसकी काउंसलिंग की डेट बता गई है। जी हाँ फ्रेंड्स, जो उसकी काउंसलिंग होगी वो अगले माह 10 से 14 अगस्त के बीच में होनी है। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं उसकी सारी पूरी जानकारी आपको प्रूफ के साथ, जो कि पेपर में एक न्यूज़पेपर के माध्यम से निकाला गया है पटना के अखबार प्रभात खबर में, उसी के माध्यम से मैं आपको ये रिपोर्ट आप तक पहुंचाने वाला हूं। सो फ्रेंड, प्लीज़ इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ को लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, क्योंकि आप जैसे जो भी आपके दोस्त और जो भी इस फॉर्म को भरने वाले कैंडिडेट हों उनको राहत की खबर मिल सके। सो फ्रेंड्स, आइए हम आपका समय न नष्ट करते हुए आपके जो भी अंदर से निकल कर आ रहा है कि किस प्रकार से हम काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, उस चीज़ को, उस आग को शांत करते हुए मैं इस खबर को बताने जा रहा हूं, क्योंकि खबर ही कुछ ऐसी है जैसा कि आप मेरे थंबनेल पर देख पा रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, आइए लेट ना करते हुए हम आपको दिखाते हैं वो खबर। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि पेपर प्रभात खबर पटना में ये निकाला गया है कि अगले माह होगी जेई की काउंसलिंग। जी हाँ फ्रेंड्स, अगले माह का मतलब कि आने वाले अगस्त महीने में आपकी काउंसलिंग तय है। इस बात को लेकर आप निश्चिंत रहिए और ये काउंसलिंग उससे पहले भी हो सकती है और या तो उससे दो चार दिन बाद भी हो सकती है। तो इसके लिए आप बिल्कुल ही निश्चिंत रहिए और आप अपने दिमाग में ये बैठा लीजिए कि ये वैकेंसी होगी जो पूरी तरीके से क्लियर होगी। तो हम आइए आगे बढ़ते हैं कि अगले माह बिहार तकनीकी सेवा आयोग जूनियर इंजीनियर की काउंसलिंग करेगा। राज्य सरकार के सेवा में 6000 पदों पर बहाली के लिए लगभग एक लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, सबसे बड़ी बात इसमें यह है कि हम लोग जो कयास लगा रहे थे वो इक्यानवे हज़ार बानवे हज़ार के करीब लगा रहे थे और लेकिन उससे ज़्यादा नहीं बढ़ा है, मात्र सात या आठ हज़ार कैंडिडेट बढ़े हैं उसमें। और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर एक लाख कैंडिडेटों ने आवेदन किया है। तो उस हिसाब से आप देख पा रहे होंगे कि मेरिट उतनी कुछ खास नहीं जाएगी, जैसा कि मैंने अपने वीडियो में मेरिट के बारे में बताया है उसी के बारे में जाएगी। आगे बढ़ते हैं कि अट्ठाईस जुलाई उन्नीस हज़ार को काउंसलिंग में शामिल होने के लिए बुलाया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर छः हज़ार तीन सौ उन्यासी पद थे तो आप देख लीजिए उन्नीस हज़ार कैंडिडेटों को काउंसलिंग में शामिल होने के लिए बुलाया जाएगा। अट्ठाईस जुलाई को चिकित्सकों की काउंसलिंग खत्म होने के बाद अगले तीन चार दिनों के भीतर ट्यूटर की काउंसलिंग शुरू होगी, जो अगस्त के पहले सप्ताह में पूरी होगी। उसके तीन चार बाद जेई की काउंसलिंग शुरू होगी और 10 से 14 अगस्त के बीच शुरू इस काउंसलिंग को पूरा होने में डेढ़ महीने से अधिक का समय लगेगा, क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग के कारण एक दिन में ढाई सौ से तीन सौ अधिक अभ्यर्थियों को बुलाना संभव नहीं होगा। ऐसे में सितंबर के अंत तक यह पूरा होगा। जो आपकी काउंसलिंग प्रक्रिया है फ्रेंड्स, वो सितंबर के अंत तक में पूर्ण हो पाएगी।
और इससे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपका रिजल्ट है BTSC JE का कि मेरिट लिस्ट वो आपके जुलाई के लास्ट तक निकल जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि इतना समय दिया जाता है ताकि आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स को प्रिपेयर कर लें। आप इतना समझिए कि 15 जुलाई के बाद से कभी भी आपका मेरिट लिस्ट आ सकता है। सो फ्रेंड्स, ये सबसे बहुत ही बड़ी खबर थी और जो मैंने आपको बताई सबसे पहले अपने चैनल के माध्यम से। सो प्लीज़ फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ को लाइक करिएगा और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं नए नोटिफिकेशन और नए अपडेट के साथ इसी जोश और उमंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।